हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। पिछले साल नवंबर के महीने से मालदीव्स के प्रेसिडेंट बनते हैं मोहम्मद मुइज़्ज़ू, और जैसे ही मोहम्मद मुइज़्ज़ू प्रेसिडेंट बनते हैं वैसे ही भारत और मालदीव्स के बीच में संबंध बेहद खराब हो जाते हैं। इसी बीच भारत के लगभग 90 फोर्सेस मालदीव्स में रह रहे थे, जिसमें कि प्राइमरीली पायलट्स और एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस के स्टाफ थे। क्योंकि भारत और मालदीव्स के बीच में संबंध खराब हो जाते हैं, इसीलिए government of Maldives officially government of India से ये रिक्वेस्ट करता है कि हमारे फोर्सेस को मालदीव्स से रिकॉल कर लिया जाए। इसी बीच गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मालदीव्स के इस रिक्वेस्ट को मानते हैं और साथ में लगभग तीन फेजों में इंडियन फोर्सेस को मालदीव से रिकॉल कर लिया जाता है। आखिरी बैच को जो रिकॉल किया जाता है वो 10 मई रहता है, और जैसे ही इंडियन फोर्सेस को मालदीव से रिकॉल कर लिया जाता है वैसे ही बाकायदा एक press conference में मालदीव्स के ऑफिशियल्स ये मानते हैं कि उनके पास एक भी ऐसा पायलट नहीं है जो पब्लिक पर्पस एयरक्राफ्ट को उड़ा पाए। ये बताता है कि कितना ज्यादा मालदीव्स आज भी अंडर प्रिपेयर्ड है, और अगर किसी भी देश के हेड ऑफ स्टेट अगर विजनरी ना हो तो उस देश को कितना प्रॉब्लम उठाना पड़ सकता है। इस वीडियो में हम इन्हीं सब बातों के ऊपर फोकस करने वाले हैं, मगर इस वीडियो में आगे बढ़ो इससे पहले आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। बहुत सारे देशों का स्ट्रेटेजिक लोकेशन इतना इंपॉर्टेंट होता है कि उनको बस वैल्यू उसी स्ट्रेटेजिक लोकेशन का मिलता है। उसमें से एक देश है मालदीव्स। पिछले साल जब मोहम्मद मुइज़्ज़ू अपने इलेक्शन कैंपेन को कर रहे थे तो इनके कैंपेन को फंड किया गया था चाइना के द्वारा, और इनके पूरे इलेक्शन कैंपेन के दौरान इनका जो एक बहुत ही कॉमन ऑब्जेक्टिव था वो ये था कि किसी भी तरीके से इंडियन फोर्सेस का प्रेजेंस को मालदीव से कंप्लीट तरीके से खत्म कर दिया जाए, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ चाइना इनके इलेक्शन कैंपेन को फंड कर रहे थे और आज के डेट में ये प्रेसिडेंट बन गए हैं, तो कहीं ना कहीं इनको वही करना पड़ेगा जो गवर्नमेंट ऑफ चाइना इनसे करवाना चाहता है। तो ये भी बताता है कि आपका जो फॉरेन पॉलिसी है वो अब आपके हाथों में नहीं है। और शायद उससे भी कहीं ज्यादा इंपॉर्टेंट कि पिछले साल के नवंबर के महीने से अब तक मई तक मालदीव्स या प्रेसिडेंट मुइज़्ज़ू को यह समझ में आ गया है कि एग्जैक्टली क्या डिफरेंस था भारत में और चाइना में। वहीं पे बहुत सारे एक्सपर्ट्स जो मोहम्मद मुइज़्ज़ू और मालदीव्स के इंटरनल पॉलिटिक्स को समझते हैं, उनका ये मानना है कि भले गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के फोर्सेस मालदीव्स में प्रेजेंट हैं, लेकिन किसी भी तरीके से उन फोर्सेस से मालदीव्स के इंटरनल सिक्योरिटी को कोई थ्रेट नहीं था। और उसके बाद जिस तरीके से चाइना अपने डेट ट्रैप पॉलिसी में फंसाता है और देशों को डोमिनेट करता है, बहुत हद तक हम कह सकते हैं कि आज के डेट में मोहम्मद मुइज़्ज़ू सफोकेटेड फील कर रहे हैं। ये 13 मई का आर्टिकल है और भारत के फोर्सेस 10 मई को आखिरी बैच को रिकॉल कर लिया जाता है। ठीक उसके बाद लगभग 3 दिनों के भीतर ही एक press conference में ये एक्सेप्ट किया जाता है कि इनके पास एक भी ऐसा पायलट नहीं है जो पब्लिक पर्पस एयरक्राफ्ट को उड़ा पाए। ये बताता है कि इनके लीडर्स कितना ज्यादा इनइफेक्टिव हैं और विजनरी नहीं है। ये मान पाना खुद में बहुत मुश्किल है कि किसी भी देश के जो डिफेंस फोर्सेस है वो एक नॉर्मल पब्लिक पर्पस एयरक्राफ्ट भी नहीं उड़ा सकते हैं। ये बताता है कि इनके जो डिफेंस फोर्सेस के जो हेड हैं या इनका जो ओवरऑल जो सरकार है वो कितना ज्यादा इनकेपेबल है और ये बहुत हद तक अपना जो सोवरेंटी है वो चाइना को दे दिए हैं। और उसके बाद ऐसा नहीं है कि जो हमारे फोर्सेस या पायलट्स जो मालदीव्स में थे वो इनके फोर्सेस को ट्रेनिंग नहीं दिए थे, इनके फोर्सेस को ट्रेनिंग दिया गया था, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि किसी भी चीज को सीखने का स्टेजेस होता है तो इनके पास आज के डेट में एक भी ऐसा पायलट नहीं है जो सारे स्टेज को क्लियर करके हम कह सकते हैं कि वो बेहद नॉर्मल सा एयरक्राफ्ट को उड़ा पाए। और ऐसा नहीं है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सिर्फ मालदीव्स को एयरक्राफ्ट ही डोनेट किए या हमारे भारत से पायलट और एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस स्टाफ गए थे मालदीव्स में काम करने के लिए और उनको सिखाने के लिए। इसके अलावा भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया समय दर समय इनको लोन देते हुए आए हैं और हम कह सकते हैं पॉसिबली कि वो सभी टाइप का हेल्प किया गया है मालदीव्स को जो उनको उस समय में रिक्वायरमेंट था। इसी बीच अभी भी मालदीव्स में बहुत सारे डॉक्टर्स हैं जो मालदीव्स के मिलिट्री हॉस्पिटल में अपने सर्विसेज को दे रहे हैं। वहीं पे मालदीव्स के द्वारा ऑफिशियली ये कहा गया था कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अपने पायलट्स और मेंटेनेंस स्टाफ को रिकॉल कर लें, लेकिन जब बात आई डॉक्टर को रिकॉल करने का तो यहाँ पे कुछ भी नहीं कहा गया। कहने का मतलब है कि उनको डॉक्टर्स चाहिए। तो यहाँ से भी हमें एक चीज समझ में आ रहा है कि मालदीव्स एक देश है जो बस मैप में ही हमें दिखता है और हाईली डिपेंडेंट है अलग-अलग देशों के ऊपर। वहीं पे जब मोहम्मद मुइज़्ज़ू प्रेसिडेंट नहीं बने थे और जब इनके ऑपोजिशन पार्टी सत्ता में थे तो उनको बढ़ चढ़कर क्रिटिसाइज किया जाता था और ये क्लेम किया जाता था कि मालदीव्स के पास सफिशिएंट नंबर ऑफ पायलट्स है। कहने का मतलब है कि मालदीव्स अपना ध्यान खुद से रख सकता है। तो ये भी बताता है कि जब आप सत्ता में नहीं होते हैं तो आप बहुत हद तक इरिस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट देते हैं। मालदीव्स की इकॉनमी हम कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 90 से लेकर 95% डिपेंडेंट है टूरिज्म के ऊपर। उसके बाद लगभग 30 से लेकर 35% जो टूरिज्म मालदीव्स पहुंचते हैं वो डायरेक्टली इंडियन ही होते हैं। उसके बाद जिस तरीके से इनिशियल डेज में जब मोहम्मद मुइज़्ज़ू प्रेसिडेंट बने थे और इनके ही पार्टी के कुछ मिनिस्टर्स ने भारत और हमारे प्राइम मिनिस्टर के बारे में गलत कहा था, जिसके बाद हमारे लोग बढ़ चढ़कर मालदीव्स की जो टिकट्स थे उसको कैंसिल करवाए थे। तो कहने का मतलब है कि मोहम्मद मुइज़्ज़ू को एक ठीक ठाक सा टाइम पीरियड मिल गया है जहां पे इनको ये समझ में आ गया है कि इंडिया से जब ये डील कर रहे थे तो इनको कितना बेनिफिट था और आज जब ये चाइना के साथ डील कर रहे हैं तो इनको कितनी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। उसी बीच एक सवाल दिमाग में आ सकता है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अभी भी इनको क्यों मदद कर रहा। तो क्योंकि मालदीव्स का जो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है वो काफी सिग्निफिकेंट हो जाता है और साथ ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अगर कोई भी स्टेप को ले रहे हैं तो डेफिनेटली उस स्टेप को लेने के पहले बहुत सारे कैलकुलेशंस को किए जा रहे होंगे। और हम एक चीज को मान लें कि जितने भी लोग जो डिसीजन मेकिंग में होंगे वो आपसे हमसे कहीं ज्यादा केपेबल होंगे। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि इलेक्शन जीतने के लिए कभी भी हमें दूसरे देशों को कभी ये अलाउ नहीं करना चाहिए कि आप हमारे इंटरनल पॉलिटिक्स में दखल अंदाजी दें। और साथ में किसी भी देश का फॉरेन पॉलिसी जितना ज्यादा इंडिपेंडेंट होता है उतना ही ज्यादा आपको मौका मिलता है अपने हिसाब से काम करने का। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.